सभी मित्रों को Kumar Rajesh का नमस्कार। दोस्तों, आज हम बात करेंगे धर्म के बारे में कि धर्म आखिर है क्या चीज़? धर्म शब्द का अर्थ क्या है? धर्म क्या है? धर्म कितने प्रकार के हैं? हमारा क्या धर्म है? पश्चिमी भाषाओं में धर्म शब्द से मिलता हुआ शब्द ढूंढना बहुत कठिन है। हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, जैन, बौद्ध ऐसे न जाने कितने धर्मों से हम वाकिफ़ हैं, लेकिन ये सब धर्म नहीं हैं। ये संप्रदाय हैं या समुदाय मात्र हैं। संप्रदाय एक परंपरा के मानने वालों का समूह होता है। किसी स्थान विशेष में किसी महापुरुष द्वारा चलाया गया संप्रदाय या समुदाय आजकल धर्म माना जाता है। किसी स्थान विशेष की परिस्थितियों से या सामाजिक विसंगतियों से रुष्ट होकर जब कोई महापुरुष कोई नया रास्ता अपनाता है, फिर वह व्यक्ति एक ऐसा रास्ता शुरू करता है जिसमें जीवन आसान हो और धीरे धीरे उसके मानने वाले लोगों की संख्या बढ़ती जाती है और उसके अनुयायियों द्वारा एक समुदाय सा बन जाता है जो धीरे धीरे एक संप्रदाय का जन्म लेता है और जिसे हम आगे चलकर धर्म कहने लगते हैं। लेकिन यह धर्म नहीं होता। धर्म मानव को बनाता है, मानव धर्म नहीं बना सकता। साधारण शब्दों में धर्म के बहुत से अर्थ हैं, जिनमें से कुछ हैं कर्तव्य, अहिंसा, न्याय, सदाचार, सद्गुण आदि। धर्म शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है धारण करने योग्य, अर्थात जिसे धारण करना चाहिए। महाभारत में कहा गया है, स्वकर्म निरतो यस्तु धर्मः स इति निश्चयः, अर्थात अपने कर्म में लगे रहना निश्चय ही धर्म है। महाभारत में ही कहा गया है, उदारमेव विद्वांसो धर्म प्राहुर्मनीषिणः, अर्थात विद्वान लोग उदारता को ही धर्म कहते हैं। महाभारत के शांति पर्व में कहा गया है, सत्यम धर्मस्तपो योगः, अर्थात सत्य ही धर्म है, सत्य ही तप है और सत्य ही योग है। महाभारत के शांति पर्व में एक स्थान पर कहा गया है, दातव्यमित्यम धर्म उक्तो भूतहिते रतः, अर्थात सभी प्राणियों के हित में लगे रहने वाले पुरुषों ने दान को धर्म बताया है। हमारे शास्त्रों में कहा गया है, धारयति इति धर्मः, अर्थात धर्म का अर्थ है धारण करना, और धारण करने योग्य जो चीज़ें हैं उनको बताया गया है कि सत्य, क्षमा, विद्या, दया, दान, ये सब धारण करने योग्य हैं। कर्म में लगे रहना धर्म है, अर्थात कर्म धारण करने योग्य है। उदारता धर्म है, अर्थात उदारता धारण करने योग्य है। इसी तरह सत्य धारण करने योग्य है, इसलिए सत्य धर्म है, और दया धारण करने योग्य है, इसलिए दया भी धर्म है। जिसे हम आजकल हिंदू धर्म के नाम से जानते हैं, दरअसल वह सनातन परंपरा है।
हिंदू इसलिए कहा जाता है कि सिंधु नदी के किनारे रहने वाले लोगों को कालांतर में हिंदू कहा जाने लगा, लेकिन इसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है। सनातन व्यवस्था तब से है जब से पृथ्वी पर अन्य कोई समुदाय या संप्रदाय नहीं था, जब मनुष्य पृथ्वी पर सिर्फ़ मनुष्य था। उस समय केवल मनुष्यता या मानवता को ही धर्म माना जाता था। अपने कर्तव्यों को अच्छी तरह से निभाना ही धर्म है, जैसे अपने माता पिता की सेवा करना, अपने राष्ट्र की सेवा करना, अपने दायित्वों को समझना, सही तरीके से दी हुई जिम्मेदारियों का पालन करना ही धर्म है। सनातन व्यवस्था में चार पुरुषार्थ स्वीकार किए गए हैं, जो हैं धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, जिसमें अपने दायित्वों को ठीक से पूरा करना धर्म के अंतर्गत आता है। गौतम ऋषि ने कहा है, यतो अभ्युदय निश्रेयस सिद्धि स धर्म। अर्थात जिस काम के करने से अभ्युदय और निश्रेयस की सिद्धि हो, वह धर्म है। इसी तरह मनु ने मानव धर्म के दस लक्षण बताए हैं। धृति क्षमा दमोस्तेयम शौचमिंद्रिय निग्रह धीर विद्या सत्यम क्रोधो दशकम धर्म लक्षणम। अर्थात धृति यानी कि धैर्य, क्षमा, दम यानी कि अपनी वासनाओं पर नियंत्रण करना, अस्तेय यानी चोरी न करना, शौच यानी कि अंतरंग और बाह्य शुचिता, इंद्रिय निग्रह यानी कि इंद्रियों को वश में रखना, धी यानी कि बुद्धिमत्ता का प्रयोग, विद्या यानी कि अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा रखना, सत्य यानी कि मन वचन कर्म से सत्य का पालन करना और अक्रोध यानी कि क्रोध न करना, ये दस मानव धर्म के लक्षण हैं। जो अपने अनुकूल ना हो वैसा व्यवहार दूसरे के साथ नहीं करना चाहिए, यह धर्म की कसौटी है। श्रूयताम धर्म सर्वस्वं श्रुत्वा चैव अनुवर्त्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेशान न समाचरेत। अर्थात धर्म का सर्वस्व क्या है, यह सुनो और सुनकर उस पर चलो। अपने को जो अच्छा ना लगे वैसा आचरण दूसरे के साथ नहीं करना चाहिए, यही धर्म है। धर्म को धारण करने के लिए हमारे पास दो चीज़ें हैं, एक हमारी आत्मा और दूसरा शरीर। आत्मा का धर्म है परमात्मा को धारण करना, अर्थात उस विश्व को बनाने वाली शक्ति को मानना और उससे इस प्रकार की भक्ति करना जिसमें किसी प्रकार की कामना ना हो और जो नित्य निरंतर बनी रहे। धर्म का दूसरा प्रकार है शरीर के लिए धर्म। शरीर का धर्म है माया को धारण करना, अर्थात शरीर के लिए केवल माया धारण करने योग्य है, क्योंकि परमात्मा, आत्मा और माया ये तीन तत्व हैं। इनमें से शरीर संसार का अंश है, यानी शरीर माया से अर्थात पंच तत्व से बना है। अब चूंकि ये शरीर संसार में रहता है, इसलिए संसार अच्छे से चले, इसके लिए शरीर को कुछ कर्म करने पड़ते हैं। उन कर्मों को सही तरह से करने से सच्चे धर्म का पालन होता है। सनातन व्यवस्था में सौ वर्ष के मनुष्य की आयु के अनुसार 25-25 वर्षों में शरीर के धर्म बांट दिए गए हैं।
पहले के 25 वर्ष विद्या के लिए और ब्रह्मचर्य के लिए, उसके बाद 25 से 50 वर्ष की अवस्था गृहस्थ जीवन के लिए, उसके बाद 25 वर्ष वानप्रस्थ के लिए, यानी वन में जाकर ध्यान लगाने के लिए, और 75 वर्ष की आयु के बाद की 25 वर्ष संन्यास के लिए माने गए हैं। यानी कि हर 25 वर्षों के बाद शरीर का धर्म बदलता गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारा धर्म क्या है। हमारा धर्म है सच्चाई पर चलना और दूसरों से ऐसा व्यवहार करना जो स्वयं हम अपने लिए चाहते हैं। क्योंकि वस्तुतः हम आत्मा हैं, शरीर नहीं है, शरीर तो नष्ट हो जाता है, इसलिए हमें उस शक्ति की उपासना अवश्य करनी चाहिए जिसने सारी दुनिया बनाई है। अब रही ये बात कि वह शक्ति क्या है, उसका रूप कैसा है, तो इसके लिए मुझे तुलसीदास जी की पंक्तियाँ याद आ रही हैं। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। अर्थात जिसकी जैसी दृष्टि होती है उसे वैसी ही मूरत नजर आती है प्रभु की। तो आप उस परमेश्वर को, उस शक्ति को किसी भी रूप में चाहें, उसकी उपासना करें, तो उस शक्ति का साथ आपके साथ बना रहता है। दोस्तों, सनातन व्यवस्था में अर्थात जब से प्रकृति बनी, जब से मनुष्य पृथ्वी पर आया और जब कोई समुदाय या संप्रदाय नहीं था, तब मनुष्य ने उन सब चीज़ों की पूजा आराधना की जो उसके जीवन में बहुत ज़रूरी थीं। जैसे उसने नदियों को माँ माना, वृक्षों की पूजा की, खेती की पूजा की, सूरज की पूजा की, आकाश की पूजा की। सनातन व्यवस्था में मनुष्य पैदा होते ही सनातन व्यवस्था का अंग होता है, जबकि प्रचलित संप्रदायों में, जिन्हें हम आजकल धर्म कहते हैं, चाहे वो इस्लाम हो, ईसाई हो, बौद्ध हो, जैन हो, उनमें मनुष्य को पैदा होने के बाद कुछ निश्चित प्रक्रियाओं या संस्कारों से गुजरना पड़ता है, जिसके बाद ही उनको उस संप्रदाय का अंग माना जाता है। जबकि सनातन व्यवस्था में ऐसा कुछ नहीं है। मनुष्य पैदा हुआ और वह सनातन व्यवस्था में पैदा हुआ ही माना जाएगा, चाहे वह कभी मंदिर जाए, चाहे वह किसी भगवान की पूजा करे, चाहे उसके जीवन में किसी प्रकार का कोई संस्कार हुआ हो या ना हुआ हो। उसके लिए धर्म है सच्चाई पर चलना और दूसरों के साथ वैसा व्यवहार करना जैसा व्यवहार वह दूसरों से अपने लिए चाहता है। संसार में अब तक जितने भी प्राचीनतम साहित्य प्राप्त हुए हैं, उनमें प्राप्त साहित्यों में वेद सबसे ज़्यादा प्राचीन है। वेदों में भी ऋग्वेद सबसे प्राचीन साहित्य है जो मनुष्यों ने आधुनिक युग में प्राप्त किया है, और उनमें किसी भी प्रकार के वर्तमान में मौजूद संप्रदाय का कोई उल्लेख नहीं है, क्योंकि तब इस तरह की कोई व्यवस्था थी ही नहीं। तब मनुष्य केवल मनुष्य हुआ करता था। पुराणों के अनुसार ब्रह्मा के एक मानस पुत्र हैं जिनका नाम है धर्म, जो कि उनके दाहिने वक्ष से उत्पन्न हुए। और ब्रह्मा के मानस पुत्र धर्म का विवाह हुआ था दक्ष की तेरह पुत्रियों से, जिनके नाम हैं श्रद्धा, मैत्री, दया, शांति, तुष्टि, पुष्टि, क्रिया, उन्नति, बुद्धि, मेधा, तितिक्षा, ह्री और मूर्ति।
इनमें से श्रद्धा से नर और काम का जन्म हुआ, तुष्टि से संतोष और क्रिया का जन्म हुआ, क्रिया से दंड, नय और विनय का जन्म हुआ। तो इस चीज़ को अगर ध्यान से समझा जाए तो आपको पता चलेगा कि धर्म से संबंधित कितनी चीज़ें हैं, क्योंकि उनकी पत्नियों के जो नाम बताए गए हैं, वह सब क्रियाओं में धर्म छुपा हुआ है। विष्णु पुराण में तो अधर्म का भी उल्लेख है। उसमें अधर्म की पत्नी को हिंसा बताया गया है, जिनसे अनृत नाम का पुत्र और निकृति नाम की कन्या का जन्म हुआ। भय और नर्क अधर्म के नाती हैं। इससे ये पता चलता है कि अधर्म क्या क्या चीज़ें हैं। तो दोस्तों, इतना तो आपको स्पष्ट हो ही गया होगा कि आधुनिक समाज में हम जिन चीज़ों को धर्म समझते हैं, वो धर्म नहीं है। वे सिर्फ़ एक संप्रदाय या किसी समुदाय का नाम मात्र हैं। ऋषि याज्ञवल्क्य ने धर्म के नौ लक्षण गिनाए हैं। अहिंसा सत्यमस्तेयम शौचमिंद्रिय निग्रह दानम दमो दया शांति है सर्वेशम धर्म साधनम। अहिंसा, सत्य, चोरी न करना, स्वच्छता, इंद्रियों को वश में रखना, दान, संयम, दया एवं शांति। तो इनसे पता चलता है कि ये नौ चीज़ें ही धर्म हैं। इन नौ चीज़ों का पालन करना ही धर्म पर चलना है। तो दोस्तों, आप ही बताइए कि अगर आप किसी मनुष्य को कष्ट पहुँचा रहे हैं, अपने माता पिता का सम्मान नहीं करते हैं, आर्थिक लाभ के लिए किसी को भी किसी भी हद तक परेशान कर सकते हैं, फिर आप कहें कि मैं बहुत धार्मिक हूँ, मैं इतना पूजा पाठ करता हूँ या मैं इतनी बार मस्जिद जाता हूँ, इतनी नमाज़ें पढ़ता हूँ, तो फिर उस व्यक्ति के उस धर्म को मानने से क्या फ़ायदा? दोस्तों, यह विषय बहुत बड़ा है, जिस पे जितनी चर्चा की जाए उतना कम है। लेकिन चलते चलते मैं फिर से आपको वही बात कह रहा हूँ जो मैंने वीडियो में पहले भी कही है। श्रूयताम धर्म सर्वस्वम श्रुत्वा चाप्यवधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेशान न समाचरेत। अर्थात धर्म का सर्वस्व क्या है सुनो और सुनकर इसका अनुगमन करो। जो आचरण स्वयं के प्रतिकूल हो वैसा आचरण दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको धर्म की परिभाषा समझ में आ गई होगी। इसी के साथ अपने मित्र Kumar Rajesh को विदा दीजिए। नमस्कार, सदा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।